दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत के डिफेंस प्रोजेक्टों में जो सबसे बड़ा श्राप है वो है डिले। और दोस्तों, जिस तरीके के हथियारों का डेवलपमेंट भारत की तरफ से किया जा रहा है, ये भारत को आज से करीबन एक दशक पहले ही मॉडर्नाइज कर चुका होता अगर ऐसे प्रोजेक्टों में डिले ना होता। इवन अगर देखा जाए तो Tejas mark one, A M C A, Tejas mark two जैसे एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट में डिले तो हो ही रहा है, साथ में छोटे मोटे हथियारों के प्रोजेक्ट में भी कई सारे डिले हो रहा है। पर दोस्तों, इतने लंबे डिले के खबर के बाद एटलीस्ट अब indian air force के लिए डेवलप किए जाने वाले एयरक्राफ्टों को लेके आखिरकार कुछ अच्छा खबर आना शुरू हुआ है। और इन खबरों को लेके कंफर्मेशन Hindustan Aeronautics Limited के चेयरमैन के तरफ से दिया गया है और उनका कहना है कि Tejas मार्क टू aircraft, जिसे कि indian air force के लिए एक मीडियम वेट aircraft के रूप में डेवलप किया जा रहा है, उसे indian air force को शायद साल दो हज़ार उनतीस तक डिलीवर कर दिया जाए। मतलब आने वाले पांच साल में indian air force के हाथ में अपने स्वदेशी और एक aircraft आ जाएगा। बेसिकली दोस्तों, कुछ दिन पहले Hindustan Aeronautics Limited के चेयरमैन और Managing Director CB Ananthakrishnan के तरफ से Tejas Mk2 aircraft मतलब मीडियम वेट fighter aircraft के टाइमलाइन को अपडेट करते हुए एक बहुत बड़ा जानकारी दिया गया है और उनके तरफ से प्रोवाइड किया हुआ जानकारी के मुताबिक Tejas Mk2 aircraft जो फिलहाल अंडर डेवलपमेंट है और शेड्यूल के अंतर्गत आगे बढ़ रहा है, उसे साल दो हज़ार उनतीस के अंत तक indian air force को सौंपा जा सकता है। मतलब पहला Tejas Mk2 aircraft का डिलीवरी जो है वो साल दो हज़ार उनतीस के अंत तक होगा। हालांकि दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट को अगर देखा जाए तो ऑलरेडी प्रोजेक्ट को लेके कई सारे अलग अलग मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा चुका है कि ऑलरेडी Tejas Mk2 aircraft का जो प्रोजेक्ट है वो डिले हो चुका है। एक सितंबर दो हज़ार बाईस के दिन Tejas Mk2 aircraft को लेके सीसीएस मतलब कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी के तरफ से अप्रूवल दिया गया था और दोस्तों उसके बाद ही इन एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों के ऊपर काम शुरू हो सका है। हालांकि सीसीएस के अप्रूवल में भी डिले हुआ है, पर एक तरीके से आप कह सकते हैं कि सीसीएस के अप्रूवल के बाद एटलीस्ट Tejas Mk2 aircraft को लेके जो आशा है वो और मजबूत हुआ है। दोस्तों, आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि साल दो हज़ार बाईस के सितंबर में अगर अप्रूवल दिया गया है तो एक्सपेक्ट किया जाता है कि अप्रूवल के तीन साल के बाद एयरक्राफ्ट का रोल आउट हो और उस हिसाब से Tejas Mk2 aircraft का जो रोल आउट है वो नेक्स्ट ईयर मतलब साल दो हज़ार पच्चीस के अंत तक किया जाना है, जबकि इसके एक साल के बाद मतलब साल दो हज़ार छब्बीस के अंत तक Tejas या मार्क टू aircraft का जो फर्स्ट फ्लाइट है उसे अंजाम दिया जाएगा और उसके बाद कम से कम दो से तीन साल तक इन एयरक्राफ्टों के टेस्टिंग को अंजाम दिया जाना है। और ये जो टेस्टिंग है ये काफी क्रूशियल होता है क्योंकि इस टेस्टिंग से ही एयरक्राफ्टों के परफॉर्मेंस और एयर वर्दीनेस को जांचा जाता है ताकि एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन शुरू होने के बाद किसी भी तरीके से कोई मुश्किल का सामना करना ना पड़े। और दोस्तों, इस हिसाब से अगर चला जाए तो साल दो हज़ार उनतीस तक tejas aircraft के प्रोडक्शन का इनिशियल स्टेज शुरू हो जाएगा। हालांकि इससे पहले भी इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को या फिर कहे तो लिमिटेड सीरीज प्रोडक्शन को शुरू किया जा सकता है ताकि एक तरफ फाइनल राउंड के एयरक्राफ्टों के टेस्टिंग को भी अंजाम दिया जा सके और दूसरी तरफ एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को भी बरकरार रखा जा सके। और दोस्तों, अगर ऐसा होता है तो तभी इन एयरक्राफ्टों को साल दो हज़ार उनतीस के आखिर तक एटलीस्ट indian air force को सौंपा जा सकेगा। हालाँकि दोस्तों, मुझे नहीं लगता है कि तब तक इन एयरक्राफ्टों के एक्चुअल प्रोडक्शन बैच का डिलीवरी हो सकेगा। हालाँकि एयरक्राफ्टों के जो लिमिटेड सीरीज़ प्रोडक्शन है, वो शायद शुरू भी हो जाए और एयरक्राफ्टों का डिलीवरी भी शुरू हो जाए। इवन दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि कम से कम पाँच Tejas मार्क टू एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों को तैयार किया जाएगा, जहाँ पे कि इनिशियल एक या दो प्रोटोटाइपों का इस्तेमाल जहाँ पे एयरक्राफ्टों के एरियल परफॉर्मेंस को जांचने के लिए और एयरक्राफ्टों के परफॉर्मेंस को रिकॉर्ड करने के लिए किया जाएगा तो वहीं पे बाकी के जो prototype है उसका उपयोग अलग अलग इक्विपमेंटों के टेस्ट इवन हथियारों के टेस्टिंग के लिए किया जाएगा। और दोस्तों, ये जो Tejas मार्क टू एयरक्राफ्टों को as a medium weight aircraft के रूप में Hindustan Aeronautics Limited के द्वारा indian air force के लिए डेवलप किया जा रहा है, ये आने वाले समय में indian air force में काफ़ी प्रमुख भूमिका निभाने वाला है। और एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इन एयरक्राफ्टों के सहारे indian air force के एक समय के सबसे ताकतवर तरीन एयरक्राफ्टों को भी रिप्लेस किया जाना है। इन एयरक्राफ्टों के इस्तेमाल करके indian air force अपने बेड़े से मिग ट्वेंटी नाइन, मिराज 2000, जैगुआर जैसे एयरक्राफ्टों को जहाँ पे रिटायर्ड करेगा तो वहीं पे रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि कम से कम छह स्क्वाड्रन मतलब 120 एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर ऑलरेडी indian air force की तरफ़ से कमिटमेंट किया जा चुका है, जबकि एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन शुरू होने के बाद इन एयरक्राफ्टों के ऑर्डर में भी बढ़ोतरी होगा और कम से कम ये जो ऑर्डर है ये 200 तक जाएगा। इवन दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में ये भी दावा किया जा रहा है कि कम से कम साल 2040 तक Tejas मार्क टू एयरक्राफ्टों के जो प्रोडक्शन है वो बरकरार रहेगा और अगर ऐसा होता है और साल 2027-28 तक इन एयरक्राफ्टों की इनिशियल प्रोडक्शन को शुरू कर दिया जाता है और साल 2030 तक भी अगर एयरक्राफ्टों के फुल स्केल प्रोडक्शन को स्टार्ट किया जा सकता है तो मेरा मानना यह है कि शायद 200 से भी अधिक Tejas मार्क टू एयरक्राफ्टों को निर्माण किया जाए, क्योंकि फ़िलहाल अगर तेजस मार्क वन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन रेट को देखा जाए तो ये करीबन 16 एयरक्राफ्टों के दर पे बनाया जा रहा है और आने वाले समय में इसे बढ़ा के 24 तक किया जाएगा, जबकि संख्या 30 तक भी हो सकता है। और उस हिसाब से अगर सालाना 24 एयरक्राफ्टों के दर पे भी Tejas मार्क टू एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन होता है तो नो डाउट 10 साल में 240 एयरक्राफ्टों को तो आसानी से बनाया जा सकता है। जबकि दोस्तों, आशा ये भी किया जा रहा है कि जब तक Tejas मार्क टू एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को फुल स्केल में शुरू किया जाएगा, तब तक शायद तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को भी समाप्त कर लिया जाए। और दूसरी तरफ़ एएमसीआई एयरक्राफ्टों का जो प्रोडक्शन है वो एसपीवी मोड में मतलब प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर कंपनी के एक ज्वाइंट वेंचर के अंतर्गत किया जाएगा। मतलब Tejas मार्क टू और एएमसीआई एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन में किसी भी तरीके का कोई लिंक नहीं होगा। हालाँकि दोस्तों, ये काफ़ी अच्छा खबर है, जिससे कि indian air force के बयालीस स्क्वाड्रन एयरक्राफ्टों के सपने को जल्द से जल्द पूरा किया जा सकेगा और इसके लिए विदेशी एयरक्राफ्टों के ऊपर भी भरोसा करना नहीं पड़ेगा। लेकिन ये सभी चीज़ डिपेंड करता है tejas एयरक्राफ्टों के टाइमलाइन मतलब एयरक्राफ्टों के रोल आउट एयरक्राफ्टों के फ़र्स्ट फ़्लाइट और उसके बाद एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन शुरू होने के लिए लगने वाला टाइम। अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे Tejas मार्क टू एयरक्राफ्टों को लेके Hindustan Aeronautics Limited के तरफ़ से काफ़ी तेज रफ्तार में काम किया जा रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ टर्की की तरफ़ से भी अपने फिफ्थ जनरेशन के fighter aircraft मतलब टी कान एयरक्राफ्टों को लेकर भी तेज रफ्तार में काम किया जा रहा है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि कान एयरक्राफ्टों के जो दूसरा prototype है, वो भी अपने फ़र्स्ट फ़्लाइट के लिए तैयारी कर रहा है। अब दोस्तों, आप लोगों को पता ही होगा कि कुछ ही हफ़्ते पहले टर्की के तरफ़ से एक ऐतिहासिक काम को अंजाम देते हुए फिफ्थ जनरेशन के fighter aircraft मतलब कान एयरक्राफ्टों का फ़र्स्ट फ़्लाइट को अंजाम दिया गया था। और आप लोगों को ये भी पता होगा कि फ़िलहाल टर्की दुनिया का चौथा ऐसा देश है जो कि फिफ्थ जनरेशन के स्टेल्थ एयरक्राफ्टों का फ़र्स्ट फ़्लाइट को अंजाम दे सका है। और दोस्तों, फ़र्स्ट prototype के फ़र्स्ट फ़्लाइट के बाद अब रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि दूसरे प्रोटोटाइपों को भी लगभग लगभग टर्की के द्वारा तैयार कर लिया गया है और फ़िलहाल ये अपने फाइनल असेंबली लाइन पे है, जहाँ पे कि इंजनों को एयरक्राफ्टों में इंटीग्रेट किया जाना है और संभावित जून या जुलाई महीने तक इन इंजनों के इंटीग्रेशन के काम को अंजाम देने के बाद टर्की के तरफ़ से इन एयरक्राफ्टों के फ़्लाइट टेस्ट के लिए भी इसे सौंप दिया जाएगा। इवन टर्की के मीडिया में यह भी रिपोर्ट किया जा रहा है कि पहले prototype के मुकाबले में जो दूसरा prototype है उसमें कई सारे बदलाव किया गया है और फरवरी महीने के फ़र्स्ट फ़्लाइट के बाद कुछ डेटा को कलेक्ट करते हुए इस इंप्रूवमेंट को किया गया है, जिसके अंतर्गत एयरक्राफ्टों के कई सारे इक्विपमेंटों को भी बदला गया है और ये भी दावा किया जा रहा है कि सेकंड prototype के बाद एयरक्राफ्टों के फ़्लाइट टेस्ट को और बेहतरीन ढंग से किया जा सकेगा ताकि एयरक्राफ्टों के मास प्रोडक्शन और एयरक्राफ्टों के इंटीग्रेशन के तरफ़ ध्यान को केंद्रित किया जा सके। दोस्तों, टर्की के ये जो कान aircraft है, इसे असल में दो इंजन वाले स्टेल्थ aircraft के रूप में डेवलप किया गया है और टर्की इन एयरक्राफ्टों के सहारे अपने बेड़े के पुराने हो चुके एफ़ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करना चाहता है। फ़िलहाल कान एयरक्राफ्टों को एक मीडियम वेट aircraft के रूप में ही देखा जा रहा है और इन एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट केवल टर्की के लिए ही एक बहुत बड़ा घटना नहीं है, बल्कि इससे भारत को भी अपने एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट को तेज करना पड़ेगा, क्योंकि एक तरीके से आप कह सकते हैं कि दोनों देशों के तरफ़ से ही फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को लगभग एक ही समय बनाने को लेकर संकल्प लिया गया था, जबकि टर्की के तरफ़ से अपने एयरक्राफ्टों के फ़र्स्ट फ़्लाइट तक को अंजाम दिया जा चुका है और दूसरे prototype को जहाँ पे तैयार किया जा रहा है तो वहीं पे भारत के एएमसीआई एयरक्राफ्टों के अब तक पहले प्रोटोटाइपों के निर्माण का काम तक शुरू नहीं हो सका। और दोस्तों, दूसरी तरफ़ ये जो खबर है, ये भारत के लिए चिंता का विषय इसलिए भी है क्योंकि कुछ रिपोर्टों के मुताबिक टर्की के द्वारा अपने इन कान एयरक्राफ्टों का ऑफ़र पाकिस्तान के सामने रखा गया है और पाकिस्तान को टर्की इन एयरक्राफ्टों को बेचना चाहता है। और दोस्तों, अगर ऐसा होता है तो कान aircraft भारत के लगे हुए बॉर्डर में भी आ सकता है और फ़िलहाल भारत के पास फिफ्थ जनरेशन के aircraft नहीं है, जिन कारणों की वजह से एटलीस्ट भारत को इन एयरक्राफ्टों को लेकर चिंता करना पड़ेगा। पर पाकिस्तान की तरफ़ से दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान टर्की के कान aircraft नहीं बल्कि चाइना के जे थर्टी वन aircraft को खरीदेगा, जो कि भारत के लिए चिंता का विषय बन सकता है। लेकिन जे थर्टी वन शायद कान एयरक्राफ्टों के जैसे इतने कैपेबल ना हो, क्योंकि कान एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट में कई सारे वेस्टर्न देशों के द्वारा टर्की को मदद किया गया है, जबकि चाइना के तरफ़ से जे थर्टी वन एयरक्राफ्टों को वेस्टर्न देशों के टेक्नोलॉजी को चुरा के बनाया जा रहा है। वहीं पे दोस्तों, इन वेस्टर्न देशों के मदद के कारण ही आज टर्की इतने जल्द ही भारत से पहले फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों को बनाने में सफलता हासिल किया है, लेकिन भारत के पास एटलीस्ट अपने खुद के एयरक्राफ्टों को डेवलप करने का इससे पहले का भी एक्सपीरियंस है, जिसका उपयोग करके भारत को जल्द से जल्द अपने फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों का डेवलपमेंट करना चाहिए था। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि टर्की से जो फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के मामले में भारत पीछे चला गया है, इसे किस तरीके से काउंटर किया जा सकता है और क्या इसके लिए भारत को अब अपने एएमसीआई एयरक्राफ्टों को।
के डेवलपमेंट को तेज रफ्तार करना पड़ेगा या फिर एएमसीए के बाद कौन से एयरक्राफ्ट डेवलप किया जाएगा, उसे लेकर सोचना चाहिए। कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। तो आज के इस वीडियो को यही पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।